अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस video में हम बात करेंगे wrap text और merge and center पर। तो देखिएगा मेरे पास यहाँ पे एक एड्रेस का सेल है और इस सेल के अंदर एक कंप्लीट एड्रेस लिखा हुआ है। अमूमन क्या होता है, जब किसी भी सेल के अंदर हम कोई भी एड्रेस या कोई भी एक बड़ा टेक्स्ट लिखते हैं तो वो सेल से बाहर चला जाता है। जैसे मैं यहाँ पे करके भी दिखाता हूँ, यहाँ पे मैंने एक एड्रेस लिखा, आप देखिएगा ये जो एड्रेस है ये सेल से बाहर जा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि इसी सेल के अंदर रहते हुए ये सारा एड्रेस लिखा जाए तो उसके लिए हम wrap text का यूज़ करते हैं। अब देखिएगा यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है wrap text का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो जो टेक्स्ट है वो सारा सेल के अंदर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं merge and center पर। अगर आप एक सेल को दूसरे सेल के साथ मर्ज करके एक सेल बनाना चाहते हैं तो उसके लिए merge and center का यूज़ करते हैं। जैसे यहाँ पे मैं वन लिखता हूँ तो देखिएगा ये एक सेल के अंदर अभी वन आ रहा है। अगर मैं यहाँ पे चार सेल को मिलाकर एक सेल बनाना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं merge and center का यूज़ करूँगा। तो यहाँ पर ऊपर एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है merge and center, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिएगा पहले जो चार सेल थे वो अब एक सेल बन चुका हुआ है।